Everyone, welcome to Learn Mass Communication. Myself Priyanka. So आज से हम जो अपनी general awareness और gk की जो सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं, मीन्स आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उसमें general awareness पूछी जाती है तो ये सीरीज़ बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगी आपके लिए। इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, आपके science, normal science and technology, ये जितने भी general awareness के कंप्यूटर साइंस के क्वेश्चंस होते हैं, ये सब हम इसमें कवर करेंगे। अभी हम हिस्ट्री से स्टार्ट करेंगे, फिर हम ज्योग्राफी के कवर करेंगे, फिर पॉलिटी के। एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा इस सीरीज़ में। आप मीडिया एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो, उसमें general awareness पूछी जाती है तो बहुत वास्ट सब्जेक्ट है, आप हर चीज़ नहीं कर सकते। इसमें हम वही इंपॉर्टेंट टॉप बेसिक क्वेश्चंस जो होते हैं वो हम इसमें कवर करेंगे, तो इसको प्लीज़ बाय हार्ट फॉलो करिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला ये वन लाइनर क्वेश्चन है, इसमें हम क्विज नहीं करेंगे, वन लाइनर है क्योंकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर करने हैं। तो first question, in which Veda we get first information about Indian music? मतलब भारतीय संगीत के बारे में हमें किस वेद में मिलता है? तो आंसर है इसका सामवेद। विच वेद, सेकंड क्वेश्चन है कि which Veda gave us Gayatri Mantra? Gayatri Mantra हमें किस वेद से मिला है? आंसर है ऋग्वेद। ऋग्वेद से हमें गायत्री मंत्र मिला है। Who is the writer of Gayatri Mantra? Gayatri Mantra किसने रचा है, उसका रचनाकार का नाम क्या है? आंसर है विश्वामित्र। विश्वामित्र ने जो है गायत्री मंत्र की रचना की है। और ये किसको डिवोटेड है? ये लॉर्ड सन मतलब सूर्य देवता को ये डिवोटेड है। फोर्थ क्वेश्चन है, जो वर्ड है गोत्र is derived from which Veda? Word मतलब कौन से वेद से जो गोत्र शब्द है वो हमें मिला है? तो वो मिला है हमें अथर्व वेद से। वर्ड गोत्र जो है वो हमें अथर्व वेद से मिला है। Fifth question, in Rigveda which river name occurred maximum number of times? Rigveda में सबसे ज्यादा किस नदी का वर्णन किया गया है? तो आंसर है सिंधु नदी। सिंधु रिवर का जो है सबसे ज्यादा वर्णन ऋग्वेद में किया गया है। Which river is the purest one according to Rigveda? कौन सी नदी सबसे ज्यादा पवित्र है ऋग्वेद में जिसका वर्णन किया गया है? तो वो कौन सी नदी है? सरस्वती रिवर। सरस्वती रिवर जो है प्योरेस्ट है ऋग्वेद के according. Seventh question, word Satyamev Jayate is derived from? Satyamev Jayate हमें कहाँ से मिला है? वो मिला हमें मुंडोक उपनिषद से। Who is the writer of book Mitakshara? Mitakshara के राइटर कौन है? आंसर है विज्ञानेश्वर। विज्ञानेश्वर ने कौन सी किताब लिखी है? Mitakshara. Ninth question, what is the other name given for Mahabharata? Mahabharata का दूसरा नाम क्या है? जय संहिता। महाभारत को जय संहिता भी कहा जाता है।
ये जो बेसिक क्वेश्चंस होते हैं जो आपके वन डे एग्जाम्स में, आपके मीडिया एंट्रेंस में पूछे जाते हैं, वही हम इसमें कवर कर रहे हैं। आपको कुछ भी अलग से करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी आप बस इस सीरीज़ को फॉलो करो, आपके सारी general awareness अपने आप कंप्लीट हो जाएगी। साथ ही जो हमारा करंट अफेयर जो सीरीज़ चल रही है प्रैक्टिस क्वेश्चंस, उसको फॉलो करो, उसमें हम करंट के कर रहे हैं, मीडिया एप्टीट्यूड वाली सीरीज़ चलेगी उसको फॉलो करना है। तो सब कुछ इसी से आप अगर करते हो तो आपको किसी अलग से कोई कंटेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपका इसी से आपके एग्जाम की सारी तैयारी हो जाएगी। Tenth question, name the places of Gautam Buddha birth and death. तो गौतम बुद्धा का जन्म कहाँ हुआ था और डेथ कहाँ हुई थी, वो प्लेस कौन सी है? लुम्बिनी। लुम्बिनी में बुद्ध का जन्म हुआ था और कुशीनगर में उनकी मृत्यु हुई थी। तो बर्थ प्लेस क्या है? लुम्बिनी, और डेथ प्लेस क्या है? कुशीनगर। इलेवेंथ क्वेश्चन है कि what is the name given to the incident of Gautam Buddha death. मतलब जो गौतम बुद्ध की डेथ है उस इंसिडेंट को, उसको मतलब उस का क्या नाम रखा गया है उस का, तो उसको बोला गया है महापरिनिर्वाण। महापरिनिर्वाण उसका नाम रखा गया है। Who was the first guru of Gautam Buddha? Gautam Buddha के पहले प्रथम गुरु कौन थे? उनका नाम है अलार कलाम। गौतम बुद्ध के फर्स्ट गुरु कौन है? Alara Kalam. Thirteenth question, what the name given to the incident when Gautam Buddha left his home? मतलब जब गौतम बुद्ध ने अपना गृह त्याग किया था उस को, उस इंसिडेंट को क्या नाम दिया गया है? उसे बोला गया है महाभिनिष्क्रमण। महाभिनिष्क्रमण जो है गौतम बुद्ध के गृह त्याग को नाम दिया गया है। Fourteenth question, Buddha gave his first sermon at which place and in which language? Buddha ने अपना पहला उपदेश कहाँ पर और किस भाषा में दिया? तो उन्होंने जो अपना पहला उपदेश दिया था बुद्ध ने, वो सारनाथ में दिया था, और उन्होंने अपने सारे उपदेश किसमें दिए हैं? पाली भाषा में दिए हैं, पाली लैंग्वेज में दिए हैं। Fifteenth question, maximum Buddha sermon were given at which place? सबसे ज्यादा बुद्ध के उपदेश कौन सी जगह पर दिए गए हैं? तो आंसर है इसका श्रावस्ती। श्रावस्ती में जो है बुद्ध ने सबसे ज्यादा अपने सर्वाधिक उपदेश दिए हैं। Sixteenth question, what are the three Ratna of Buddha religion? Buddha religion के थ्री रत्न किन्हें कहा जाता है? ऑप्शन आपके जो आंसर है वो है बुद्ध, धम्म और संघ। ये तीन चीजें हैं जो बुद्ध की, बुद्ध रिलीजन की जो है थ्री रत्न कहा जाता है। First female to accept Buddha religion, पहली महिला जिन्होंने बुद्ध धर्म को जो है, बौद्ध धर्म को जो है अपनाया था। उनका क्या नाम था? गौतमी। गौतमी जो है वो बुद्ध की ही सौतेली माँ है। फिर करेक्ट सीक्वेंस एटीन्थ क्वेश्चन है आपका, current correct sequence of four Buddhist council. तो जो बौद्ध संगति हुई थी चार, तो सबसे पहली कहाँ हुई थी और इस तरीके से चारों का करेक्ट सीक्वेंस क्या है? तो करेक्ट सीक्वेंस है राजगृह, वैशाली, पाटलिपुत्र और कश्मीर। तो पहली हुई थी आपकी राजगृह में, दूसरी वैशाली में, पाटलिपुत्र में और कश्मीर में। तो इसमें जो मैं आपको क्वेश्चन ले रही हूँ बहुत ईजी है, क्योंकि ऐसे ही मॉडरेट टाइप का एग्जाम आपका क्वेश्चन आते हैं। वन डे एग्जाम्स में भी मॉडरेट क्वेश्चंस आते हैं और जो आपके मीडिया एंट्रेंसेस एग्जाम होंगे, जितने भी आपके कॉलेज एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं, उसमें सब इसी तरीके के मॉडरेट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। बहुत ज़्यादा डीप क्वेश्चंस या I S P C S level के क्वेश्चंस नहीं होते हैं, या फिर सी जी एल लेवल या फिर जो भी हम जिनमें COMPETITIVE EXAMS में जो general awareness आती है, नॉर्मल जो आपके छोटे एग्जाम्स होते हैं, क्लरिकल एग्जाम्स होते हैं या फिर उन के लेवल की general awareness है, क्योंकि इनमें सिर्फ फैक्ट्स पूछे जाते हैं और फैक्ट्स ही इसमें हम अपनी सीरीज़ में कवर करेंगे। जो बेसिक फैक्ट्स हैं सिर्फ हम वही करें, करेंगे कवर। हमें बहुत ज़्यादा किसी टॉपिक पे मास्टर करने की, एकदम डीप जाने की ज़रूरत नहीं है। जो चीज़ अगर मुझे लगे कि इंपॉर्टेंट है, आपको पता होनी चाहिए, तो हम उसमें उस क्वेश्चन में थोड़ा डीप नॉलेज भी गेन कर लेंगे। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है कि बुद्ध चरित्र इज रिटन बाय। तो ये बुद्ध चरित्र किताब किसने लिखी है? ये लिखी है अश्व घोष ने। अश्व घोष ने जो है बुद्ध चरित्र लिखी है। ट्वेंटी क्वेश्चन है आपका, बुद्ध रिलीजन मेन ग्रंथ ऑफ बुद्ध रिलीजन। तो बौद्ध धर्म का जो है मुख्य ग्रंथ किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है पिटक को। पिटक जो है वो बौद्ध धर्म का मेन मुख्य ग्रंथ है। तो ये ट्वेंटी क्वेश्चंस हमने कवर कर लिए आज की सीरीज में। आई होप आपको सीरीज अच्छी लगी होगी। प्लीज़ कमेंट करके बताना कि कैसी लगी। हम इसे इसी तरीके से कंटिन्यू करेंगे। पूरा जब पूरा ही जितनी भी general awareness है किसी भी एग्जाम में जो पूछी जाती है वो सारी हम इस सीरीज़ में कवर करेंगे। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। साथ ही इसका पीडीएफ जो है वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। दोनों का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। और साथ ही आप अगर मीडिया एंट्रेंस की तैयारी कर रहे हो तो उसके लिए कौन सी किताबों की ज़रूरत होगी वो भी मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन में आपको रिकमेंड कर दूंगी, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। Thank you so much.